अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, आज ELECTROMAGNETIC INDUCTION यानी बरकी मैग्नातीसी अमाला, ये एक नया चैप्टर जो है हम लोग शुरू करने वाले हैं। हमारे सिलेबस में ये चैप्टर बारहवें नंबर पर है। देखिए, सबसे पहले जैसा हमने इसे पहले वाले चैप्टर में देखा था कि ओर्स्टेड नामी एक साइंटिस्ट ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एक फिनोमिना डिस्कवर किया था जिसे बरकी रौ का बरकी रौ का मैग्नातीसी असर कहते हैं। Magnetic effect due to electric current, magnetic effect due to electric current. अब आप एक चीज़ देखिए कि इस पर्टिकुलर फिनोमिनॉन के अंदर ये जो चीज़ जो ओर्स्टेड ने डिस्कवर किया था, तो इसमें होता ये था कि एक वायर, मान लो कि हमने ये इस तरीके से एक वायर लिए ए से लेकर बी तक और इसमें से आई करंट को फ्लो किए। जब हम इस तार में से आई करंट फ्लो करेंगे तो इस तार की विसिनिटी में, मतलब इसके अतराफ का जो इलाका है, इस इलाके के अंदर यहाँ पर मैग्नातीसी मैदान जो है वो तैयार हो जाएगा। यानी हम जब तार में से इलेक्ट्रिक करंट गुजारेंगे तो उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बन जाएगी उस तार के चारों तरफ। तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड तैयार हुई ये इलेक्ट्रिक करंट की वजह से हुई, मतलब इलेक्ट्रिक करंट गुजारने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड तैयार हुई है। तो हम यहाँ पर इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि करंट आई जो है वो फ्लो किए और इसकी वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जो है वो तैयार हुई। जब ये एक्सपेरिमेंट हुआ और ये चीज़ जब डिस्कवर हो गई कि तार में से या किसी कॉइल में से इलेक्ट्रिक करंट अगर गुजारते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड तैयार हो जाती, तो उसी ज़माने में बहुत सारे साइंटिस्ट के दिमाग में ये बात आई थी कि क्या इसका उल्टा भी पॉसिबल है? इसका उल्टा मतलब क्या हम मैग्नेटिक फील्ड को यूज़ करके इलेक्ट्रिक करंट जनरेट कर सकते हैं, मतलब क्या इलेक्ट्रिक करंट को बनाया जा सकता है? अब आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखिए कि इलेक्ट्रिक करंट को पैदा करना अगर है तो उसके लिए एक जो हमारे पास जो हमेशा वाला जो एक पुराना तरीका है वो ये है कि हम सिंपली इस तरीके से एक बैटरी लेंगे और बैटरी के साथ में अगर मान लो हमने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस अगर लगा दिए तो इस रेजिस्टेंस में से करंट आई जो है वो फ्लो होगा। तो ये हमको मालूम था, एक ये तरीका पता था कि अगर इलेक्ट्रिक करंट अगर हमको पैदा करना है तो उसके लिए एक बैटरी चाहिए। तो ये तो हमारा कन्वेंशनल तरीका हो गया, समझ लो पुराना तरीका हो गया। यहाँ जो चीज़ का ख्याल आया था वो ये था कि अगर इलेक्ट्रिक करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड तैयार हो रही है तो क्या मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रिक करंट बना सकते हैं?
ओके, मुझे उम्मीद है आपको ये पॉइंट, मैं जो पॉइंट बताना चाह रहा हूँ वो आपके जहन में आ गया होगा। ओके, हम इस करंट के बारे में बात नहीं कर रहे, ये हमारा रिवायती बरकी रो है, ये हमारा कन्वेंशनल करंट है जो बैटरी के ज़रिए हमको मिल जाता। ओके, या अगर हमको बैटरी की जगह पर मान लो कोई पावर सप्लाई अगर लेना है, एसी पावर सप्लाई, तो उसके ज़रिए हमको इलेक्ट्रिक करंट मिल जाएगा। लेकिन हमको यहाँ उस करंट की बात कर, यानी वो वाली करंट की बात कर रहे हैं हम लोग जो मैग्नेटिक फील्ड से जनरेट हो सकता है। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? ये चीज़ के पीछे बहुत सारे साइंटिस्ट जो है वो लगे और अलग-अलग जगहों पर जो है इसके एक्सपेरिमेंट जो है उन्होंने किए। इनमें से दो साइंटिस्ट जो है वो बहुत ही ग्रेट हैं। एक है फैराडे जो कि इंग्लैंड के रहने वाले हैं, और दूसरे हैं जोसेफ हेनरी जो कि अमेरिकन साइंटिस्ट हैं। तो ये दो अलग-अलग साइंसदान जो थे, इन लोग, इन्हें फैराडे ने इंग्लैंड में और हेनरी जो है, जोसेफ हेनरी जो है, उन्होंने अमेरिका में एक्सपेरिमेंट्स किए और एक ही साल में 1831 में इन दोनों को एक मज़ेदार बात जो हुई वो ये, ये हुई कि वो इस चीज़ को उल्टा करने में कामयाब हो गए। दोनों भी, दोनों ने भी एक ऐसा फिनोमिना डिस्कवर कर लिया जिसके अंदर वो मैग्नेटिक फील्ड के ज़रिए इलेक्ट्रिक करंट को जनरेट कर पाए। ओके, अब उन्होंने एक्चुअली क्या किया था और वो क्या एक्सपेरिमेंट्स थे, तो वहीं से हम आ, हमारा ये जो चैप्टर है या हमारा जो सिलेबस है इस पर्टिकुलर चैप्टर का, वो यहीं से स्टार्ट होता है। और वो जो पॉइंट है वो है FARADAY'S EXPERIMENTS, यानी फैराडे के तजुर्बात। ओके, आप देखिए फैराडे जो है उन्होंने दो अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स किए थे और ये जो दो एक्सपेरिमेंट उन्होंने किए थे उनमें से पहला एक्सपेरिमेंट जो था, उस पहले एक्सपेरिमेंट का था, नाम था coil and magnet experiment. Okay, ये पहला एक्सपेरिमेंट था उनका, कॉइल एंड मैग्नेट एक्सपेरिमेंट। मतलब ये एक्सपेरिमेंट के अंदर उन्होंने एक कॉइल इस्तेमाल किए और एक मैग्नेट इस्तेमाल किए। अब एक्चुअली ये एक्सपेरिमेंट हुआ कैसे था उसको अब हम लोग डिटेल में देख लेते हैं। आप लोग देखो, उन्होंने सबसे पहले एक कॉइल लिया। सपोज करो कि उन्होंने ये एक कॉइल लिए और इस कॉइल के साथ में उन्होंने यहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर को जोड़ दिए। आप याद रखिए गैल्वेनोमीटर जो है उर्दू में इसे रौ पैमा कहते हैं और इसका काम होता है बहुत छोटे से छोटा जो इलेक्ट्रिक करंट है उसके लिए डिफ्लेक्शन पैदा करना। मतलब इसके अंदर जो सुई होती है गैलो, गैल्वेनोमीटर के अंदर, वो सुई हमेशा ऐसे सीधे खड़े रहती है, उसका जीरो ऐसा ऊपर होता है। ओके, और अगर हल्का सा भी करंट उसमें से गुजार दिए तो अगर वो करंट पॉजिटिव है तो वो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन दिखाता, अगर वो निगेटिव है तो वो निगेटिव डिफ्लेक्शन दिखाता। इसका मतलब यहाँ गैल्वेनोमीटर जो है वो एक हाईली सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट है जो हल्के से हल्का करंट भी दिखाएगा। ओके, अब आप एक चीज़ देखो कि यहाँ पर इस जगह पर ये हमने कॉइल लिया हुआ है, उसके साथ में गैल्वेनोमीटर जोड़ दिए। आप देख रहे हैं कि इस पूरे सर्किट के अंदर कहीं कोई बैटरी नहीं है।
इसके अंदर कोई बैटरी, कोई बरकी खाना जो है वो हमने यूज नहीं किया है। अब हम एक नया काम करेंगे, यहाँ पर हम एक मैग्नेट लेंगे, मतलब फैराडे जो है उन्होंने यहाँ पर एक मैग्नेट लिया। मान लो कि वो मैग्नेट का एस पोल इधर है और एन पोल इधर है। ओके, तो फैराडे ने इस एक्सपेरिमेंट के अंदर यानी कॉइल के साथ में गैल्वेनोमीटर को जोड़ दिए और एक अलग से एक मैग्नेट ले लिए। अब उन्होंने एक्सपेरिमेंट क्या किया तो एक्चुअली उन्होंने टोटल मिलाकर यहाँ पर चार अलग अलग ऑब्जर्वेशंस नोट किए। आप लोग देखो चारों भी ऑब्जर्वेशंस को आप बराबर अपने दिमाग में जो है नोट करते जाओ। देखो सबसे पहला ऑब्जर्वेशन ये था कि जब ये मैग्नेट नहीं था, यानी मान लो आप इमेजिन करो कि ये बहुत दूर रखा हुआ है, ये है ही नहीं, तो जब ये मैग्नेट नहीं है तो उस टाइम पर ये कॉइल जो है ये अपने ओरिजिनल फॉर्म में रहेगा, जैसा है वैसा रहेगा, नॉर्मल कंडीशन में रहेगा। ओके, और उस सूरत में ये गैल्वेनोमीटर जीरो करंट बताएगा। इसका मतलब यहाँ पर अगर हम डिफ्लेक्शन को थीटा से अगर डिनोट करें तो हमको वो मिलेगा जीरो डिग्री पर। ओके, आप इसका ये मतलब भी ले सकते हैं कि इस पर्टिकुलर कंडीशन में गैल्वेनोमीटर कोई करंट नहीं दिखाएगा। ओके, वो हम लोग बाद में भी बात कर सकते हैं उस बारे में। तो जब ये मैग्नेट नहीं था उस वक्त गैल्वेनोमीटर ने कोई डिफ्लेक्शन नहीं बताया। ओके, अब आप ऐसा इमेजिन करो कि आपने इस मैग्नेट को तेजी से इधर लेकर आए। जब आप इस मैग्नेट को इसके तरफ लेकर आएंगे, ऐसे इसके करीब लेकर आएंगे, तो इस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर उसने देखा कि यहाँ ये जो ये जो गैल्वेनोमीटर है इसने पॉजिटिव डिफ्लेक्शन बताया। ओके, पॉजिटिव डिफ्लेक्शन मतलब यहाँ पर मैं लिख देता हूँ theta is equal to positive. तो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन जो है वो हमको गैल्वेनोमीटर के अंदर मिला। फिर उसके बाद इसने एक काम किया तीसरे नंबर पर, इस मैग्नेट को इस कॉइल के सामने लाकर, इसके करीब लाकर रोक दिया। ओके, इसको एकदम इसके करीब जो है टच नहीं किया, इसको जस्ट यहां लाकर रोक दिया इसके करीब, यानी जितना भी करीब पॉसिबल था उतने करीब इसको विदाउट टचिंग, लेकिन टच किए बगैर इसको यहां लाके रोक के रख दिया इसके करीब लाकर। जब इसने इसके मैग्नेट को जब इसके करीब लाकर रोक दिया और स्टेशनरी कंडीशन में लाके रख दिया उसको, तो उसने देखा कि ये जो गैल्वेनोमीटर है ये वापस जीरो डिग्री पर आ गया दोबारा से, यानी उसके अंदर कोई डिफ्लेक्शन नहीं आया। ओके, और फिर उसके बाद उसने एक नया काम ये किया कि जब ये मैग्नेट को उसने दूर लेकर गया, ऐसे वापस दूर स्पीड में, लेकिन तो उसने देखा कि ये जो गैल्वेनोमीटर है, इस गैल्वेनोमीटर की जो सुई थी वो निगेटिव डिफ्लेक्शन दिखाने लगी, मतलब यहाँ पर डिफ्लेक्शन जो है वो हमको निगेटिव नजर आया। ओके, ये था टोटल मिलाकर पहला एक्सपेरिमेंट। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, आप लोग गौर से देखो, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट था ये। कॉइल एंड मैग्नेट एक्सपेरिमेंट के अंदर कॉइल लिए, उसके साथ में गैल्वेनोमीटर को जोड़ दिए। इस पूरे सर्किट के अंदर कहीं कोई बर्की खाना, कोई बैटरी इस्तेमाल नहीं किए। ओके, फिर इसके बाद एक मैग्नेट लिए एन एस, और ये जो मैग्नेट है इसको पहले बहुत ज़्यादा दूर रखे, इतने दूर कि ऐसा मान के चलो कि मैग्नेट है ही नहीं। जब मैग्नेट नहीं है उस कंडीशन में गैल्वेनोमीटर ने कोई डिफ्लेक्शन नहीं दिखाया, तो यहाँ पर ये हमारे पहली रीडिंग आ गई कि गैल्वेनोमीटर शोज नो डिफ्लेक्शन। इसके बाद जब हमने गैलो इस मैग्नेट को करीब लेकर आए, जैसे ही ये करीब आया, मान लो कि इसने पॉजिटिव डिफ्लेक्शन दिखाना शुरू कर दिया, तो गैल्वेनोमीटर जो है उसने पॉजिटिव, उसकी जो सुई है वो पॉजिटिव डायरेक्शन में चले गई, उसका पॉजिटिव डिफ्लेक्शन मिला। फिर उसने इस मैग्नेट को इसके करीब ला के रख दिया, इसको रोक दिया, स्टेशनरी कर दिया। उसने देखा कि वापस गैल्वेनोमीटर जो है उसने जीरो डिफ्लेक्शन बताना शुरू कर दिया, वापस जीरो पर आ गया। ओके, और फिर उसके बाद जब मैग्नेट को दूर लेकर गए, यानी अवे फ्रॉम मैग्नेट जब उसको करे, दूर लेकर जब गए, तो इस गैल्वेनोमीटर की जो सुई थी उसने निगेटिव डिफ्लेक्शन दिखाया, मतलब theta is equal to negative आया यहाँ पर। ओके, अब सवाल ये आता है कि ये अजीबो गरीब से रिजल्ट कहाँ से आ गए, ये ये जो ऑब्जर्वेशंस जो हुए इनका मीनिंग क्या है, इसको कैसे इंटर, इसका इंटरप्रिटेशन क्या करोगे? तो आप लोग देखो, इसका जो इंटरप्रिटेशन है वो बहुत ही सिंपल और बहुत ही मज़ेदार है। सबसे पहला जो केस है उसको आप देखो कि पहले केस में जब मैग्नेट नहीं था, जब ये मैग्नेट नहीं था उस टाइम पर इस कॉइल के चारों तरफ कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं थी, और क्योंकि कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं थी इसलिए इस गैल्वेनोमीटर के अंदर कोई डिफ्लेक्शन भी नहीं था। तो पहला पॉइंट हमारे दिमाग में यह आएगा कि if there is no magnetic field there is no deflection. Okay, अगर कोई मैग्नातीसी मैदान नहीं है कॉइल के चारों तरफ तो उसके तो गैल्वेनोमीटर के अंदर कोई डिफ्लेक्शन भी नहीं है, उसकी जो सुई है वो जीरो रीडिंग बताएगी। ओके, जब हमने इस मैग्नेट को करीब लेकर आए, करीब लाते वक्त जैसे जैसे आप इसको नजदीक लाते जाएंगे इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बढ़ते जाएगी। एक बार फिर से देखो आप, जब आप इसको नजदीक लाओगे, जब आप इसको ये ऐसे ला रहे हो, इधर ला रहे हो ऐसे, तो जैसे जैसे ये करीब आते जाएगा कॉइल के, वैसे वैसे कॉइल के चारों तरफ की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बढ़ना शुरू होगी। और अगर कॉइल की मैग्नेटिक फील्ड अगर बढ़ती है तो इस सूरत में गैल्वेनोमीटर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन दिखा रहा है, उसकी जो सुई है वो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन की तरफ जाएगी, यानी पॉजिटिव डिफ्लेक्शन दिखाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि इस मैग्नेट के आने से या इस कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड के बढ़ने से इसके अंदर डिफ्लेक्शन मिलता है, पॉजिटिव डिफ्लेक्शन मिलता है। ओके, तो पहला केस ये था कि मैग्नेटिक फील्ड नहीं थी, कोई रीडिंग नहीं थी। जब मैग्नेट को नज़दीक लाना शुरू करे इसने डिफ्लेक्शन दिखाना शुरू कर दिया पॉजिटिव। ओके, अब हम अगले पॉइंट पर आते हैं। जब हमने इस मैग्नेट को इस कॉइल के सामने यहाँ करीब ला के रख दिए, इसको स्टेशनरी कर दिए, इसने एक बार फिर डिफ्लेक्शन जीरो दे दिया। इसका मतलब ये हुआ कि जब ये मैग्नेट इसके करीब लाकर रख दिए तो इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड तो थी, कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड थी, मैग्नातीसी मैदान था, लेकिन वो कांस्टेंट था।
ओके, ना तो वो बढ़ रहा था ना वो कम हो रहा था। पहले केस में जब आप इस कॉइल को, जब इस मैग्नेट को आप नज़दीक ला रहे थे तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही थी। ओके, लेकिन जब आपने इसको इसके करीब ला के रख दिया और इसको रोक दिए, इस मैग्नेट को हरकत देना बंद कर दिया, उसको स्टेशनरी कर रोक दिए उसको, तो इसके चारों तरफ की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी रुक गई, वो कांस्टेंट हो गई। और जब मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो गई, वापस गैल्वेनोमीटर ने जीरो डिफ्लेक्शन दिखाया। ओके, इसका मतलब ये हुआ कि जब मैग्नेटिक फील्ड नहीं होती है तो भी डिफ्लेक्शन जीरो आता है, जब मैग्नेटिक फील्ड होती है लेकिन कांस्टेंट होती है तो भी डिफ्लेक्शन जीरो आता है। इसका मतलब ये हुआ कि गैल्वेनोमीटर के अंदर रीडिंग उस वक्त मिलेगी, उस वक्त नहीं मिलेगी जब कॉइल के चारों तरफ या तो मैग्नेटिक फील्ड ना हो या मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो। मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तो भी ये जीरो डिफ्लेक्शन बताएगा, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है तो भी ये जीरो डिफ्लेक्शन बताएगा। फिर हुआ ये कि हमने इस मैग्नेट को दूर लेकर गए, जैसे ही इस मैग्नेट को दूर लेकर गए, इसके चारों तरफ की जो मैग्नेटिक फील्ड थी वो ऐसे कम होते चले गई। मैग्नेटिक फील्ड कम हुई, इसने जीरो, इसने निगेटिव डिफ्लेक्शन दिखाना शुरू कर दिया, ये वाला केस आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि डिफ्लेक्शन दो मर्तबा मिलता है और दो मर्तबा नहीं मिलता। इस, इस गैल्वेनोमीटर के अंदर दो मर्तबा डिफ्लेक्शन मिलता है और दो मर्तबा डिफ्लेक्शन नहीं मिलता। डिफ्लेक्शन कब नहीं मिलता है? पहला केस, जब मैग्नेटिक फील्ड नहीं होती है तब डिफ्लेक्शन नहीं मिलता। जब मैग्नेटिक फील्ड होती है लेकिन कांस्टेंट होती है तब भी कोई डिफ्लेक्शन नहीं मिलता। और रीडिंग कब मिलती है, डिफ्लेक्शन कब आता है? जब या तो मैग्नेट करीब आता है या दूर जाता है। जब मैग्नेट करीब आएगा तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगी, जब क्या मैग्नेट दूर जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड डाउन होगी। इसका मतलब जब मैग्नेटिक फील्ड में चेंज आएगा, जब जब इस कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड में चेंज आएगा तब तब ये गैल्वेनोमीटर हमको रीडिंग बताएगा। अगर यहाँ का जो मैग्नेटिक फील्ड का जो चेंज है अगर वो पॉजिटिव है, अगर मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है तो गैल्वेनोमीटर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन बताएगा। अगर कॉइल के चारों तरफ की मैग्नेटिक फील्ड जो है वो कम हो रही है तो गैल्वेनोमीटर जो है वो निगेटिव डिफ्लेक्शन बताएगा। लेकिन ये चीज़ डिपेंड करेगी इस मैग्नेट के पोल पर, ये वाले पोल पर जो सामने है। ओके, ये था कॉइल एंड मैग्नेट एक्सपेरिमेंट का पूरा कंप्लीट उसका ऑब्जर्वेशन और इसका रिजल्ट जो है वो क्या निकला। तो अब आप लोग एक चीज़ देखो, इसका रिजल्ट जो है वो बड़ा मज़ेदार है। पहला, पहला मामला ये है कि मैग्ना, मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तो भी रीडिंग जीरो है, मैग्नेटिक फील्ड है कांस्टेंट है तो भी रीडिंग जीरो है। इसका मतलब यह है कि कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड अगर नहीं है या फिर कांस्टेंट है तो कोई डिफ्लेक्शन हमको नहीं मिलता। और मैग्नेटिक फील्ड अगर चेंज हो रही है, चेंज मतलब या तो बढ़ रही है या कम हो रही है, तब हमको, अ, इस पर्टिकुलर केस के अंदर डिफ्लेक्शन जो है, अ, गैल्वेनोमीटर के अंदर वो हमको डिफ्लेक्शन मिलेगा।
ओके, तो इससे हम एक नया फिनोमिनॉन जो है वो डिफाइन कर सकते हैं। और क्या डिफाइन कर सकते हैं कि एक नया एक नया अमल, एक नई चीज़ जो है वो डिस्कवर हो गई फैराडे की इस एक्सपेरिमेंट के ज़रिए। और वो चीज़ जो है वो ये है कि जब भी किसी कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हैं तब तब उसके अंदर एक ख़ास बात हो जाती है जिसके ज़रिए वो इलेक्ट्रिक करंट पैदा कर देता है। उसके अंदर एक करंट पैदा हो जाता है। करंट पैदा हुआ इसीलिए ये रौ पैमा जो है, इसीलिए इस गैल्वेनोमीटर ने रीडिंग बताया। आप याद रखो गैल्वेनोमीटर रीडिंग उसी वक्त बताता है, डिफ्लेक्शन उसी वक्त देता है जब उसमें करंट हो। मामूली से मामूली से भी अगर करंट आ गया तो ये डिफ्लेक्शन दिखाएगा। ये डिफ्लेक्शन उसी सूरत में दिखाता है जब यहाँ पर इस सर्किट में करंट आता है। इसका मतलब इस सर्किट के अंदर करंट आया, करंट पैदा हुआ, और वो करंट काय की वजह से पैदा हुआ? मैग्नेटिक फील्ड के बढ़ाने पर या मैग्नेटिक फील्ड को कम करने पर। क्लियर? ये था कॉइल एंड मैग्नेट एक्सपेरिमेंट की यानी ये ऑब्जर्वेशंस और ये उसका रिजल्ट। और इस रिजल्ट के बेस पर यहाँ पर हम ELECTROMAGNETIC INDUCTION जो है उसको हम डिफाइन कर सकते हैं। और वो ये है कि what is electromagnetic induction. Electromagnetic induction is the phenomenon in which the induced current is obtained in the coil whenever there is a change in magnetic field around the coil. Okay, Urdu में हम इसको इस तरह से बोलेंगे, जब भी किसी कॉइल के अतराफ मैग्नातीसी मैदान में तब्दीली पैदा करेंगे तब तब उस कॉइल के अंदर अमाली बरकी रो, ये वर्ड याद रखिए, अमाली बरकी रो, अमाली बरकी रो को इंग्लिश में बोलते हैं इंड्यूस्ड करंट। और ये वो बरकी रो होती है जो बगैर बैटरी के पैदा होती है, अपने आप से, स्पॉन्टेनियसली, अपने आप से पैदा होने वाली जो चीज़ है उसको हम अमाली बरकी रो बोलेंगे, बगैर बैटरी के जो करंट पैदा होता है। तो यहाँ पर कोई बैटरी है नहीं, फिर भी करंट पैदा हुआ, इसलिए उसका नाम अमाली बरकी रो है। ओके, तो जब भी किसी कॉइल के अतराफ मैग्नातीसी मैदान को तब्दील करते हैं तब उस कॉइल के अंदर अमाली बरकी रो पैदा हो जाती है। ओके, ये था कॉइल एंड मैग्नेट एक्सपेरिमेंट्स का डिटेल। ओके, अब यहाँ पर हम चलते हैं फैराडे के अगले एक्सपेरिमेंट की तरफ। फैराडे का जो अगला एक्सपेरिमेंट है, उस एक्सपेरिमेंट का नाम है कॉइल एंड कॉइल एक्सपेरिमेंट। अब आप देखिए कॉइल एंड कॉइल एक्सपेरिमेंट मतलब डेफिनेटली यहाँ पर उसने दो अलग-अलग कॉइल्स यूज किए हैं। ओके, तो अब उसने क्या किया उसको एक बार आप समझ लो। आप देखो उसने एक बहुत ही सिंपल सा सर्किट यूज किया। ओके, ये इस तरीके से एक बहुत ही आसान किस्म का एक सर्किट जो है उसने तैयार किया। अब ये सर्किट के अंदर उसने देखिए बेसिकली उसने किया क्या है। उसने सबसे पहले जो पहले वाला जो सर्किट है ये वाला, यहाँ पर उसने एक बैटरी लगा दी है और इसके साथ में इस जगह पर यहाँ पर एक की लगा दी है। ये जो है ये एक की है और ये एक बैटरी है। और इस बैटरी और इस की के साथ में इस जगह पर यहाँ पर एक कॉइल जो है वो इसको यहाँ जोड़ दिए। ओके, मैं इस कॉइल का जो नाम है वो रख देता हूँ सी वन। आप लोग देखो सी वन जो कॉइल है वो बैटरी के साथ कनेक्टेड है और साथ ही साथ वहां पर एक की भी है ताकि उसको ऑन ऑफ किया जा सके। ओके, अब आप सेकंड वाला जो सामने जो सर्किट है उसको देखो। इस सर्किट के अंदर यहाँ पहले वाले कॉइल के सामने बिल्कुल इस जगह पर एक दूसरा कॉइल दिए। ओके, ये वाला, ये जो कॉइल है तो मान लो कि ये कॉइल नंबर टू है, सी टू है। और यहाँ उसने क्या किया कि इस जगह पर, इस सर्किट के अंदर इस जगह पर उसने गैल्वेनोमीटर को जोड़ दिया। अब आप गौर से देखो इस एक्सपेरिमेंट के अंदर ये जो सर्किट आप देख रहे हो, इस सर्किट के अंदर दो कॉइल इस्तेमाल करें, एक सी वन और एक सी टू, इसीलिए इसका नाम है coil and coil experiment. Okay, अब हम इस एक्सपेरिमेंट की जो मज़ेदार पार्ट है उसके तरफ आते हैं। आप लोग सब गौर से एक चीज़ देखो कि इस सर्किट में हमने एक बैटरी इस्तेमाल किए हैं, ये वाली बैटरी। ओके, और ये गैल्वेनोमीटर है जो करंट के लिए डिफ्लेक्शन देता है। यहाँ पर बैटरी है, यहाँ पर गैल्वेनोमीटर है। लेकिन आप लोग समझ रहे होंगे, आप बिल्कुल क्लियर कट देखो कि इस बैटरी का कोई भी कनेक्शन गैल्वेनोमीटर के साथ में नहीं है, यानी यहाँ पर ये जो तार है ये जुड़े हुए नहीं है। ओके, ये एक दूसरे से अलाहिदा, एक दूसरे से अलग है। कॉइल सी वन और कॉइल सी टू एक दूसरे के सामने रखे हुए हैं, वो एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं। ओके, इनके यानी ये फिजिकली टच नहीं कर रहे एक दूसरे को, ये सिर्फ एक दूसरे के सामने रखे हुए हैं। Coil number one, coil number two दोनों एक दूसरे से पैरेलल, एक दूसरे के आमने सामने रखे हुए हैं, वो टच नहीं कर रहे हैं, उनके बीच में हवा है, आ, कोई ऐसा ऐसा मीडियम भी नहीं है जो करंट को उधर पहुंचा दे। इसका मतलब इस गैल्वेनोमीटर का इस बैटरी के साथ में कोई लेना देना नहीं है। क्लियर? इस गैल्वेनोमीटर का इस बैटरी के साथ में कोई कनेक्शन नहीं है। अगर ये गैल्वेनोमीटर कोई डिफ्लेक्शन दिखाता है तो इसका मतलब यह है कि उस वो डिफ्लेक्शन या वो जो करंट होगा वो इसका करंट नहीं होगा। ओके, डेफिनेटली इतनी बात तो हम गारंटी के साथ कह सकते हैं कि इस बैटरी के करंट की वजह से ये डिफ्लेक्शन नहीं दिखाएगा। इसके डिफ्लेक्शन का ताल्लुक इससे पैदा होने वाले करंट से बिल्कुल नहीं है। ओके, क्लियर? अब आप लोग देखो ये एक्सपेरिमेंट में हुआ क्या था। इस एक्सपेरिमेंट के अंदर सबसे पहली जो चीज़, पहला यानी चलो इसके भी ऑब्जर्वेशंस हम लोग बनाना शुरू करते। आप लोग देखो सबसे पहले मान लो ये की ओपन है। ओपन का मतलब यह है कि ये ऐसी जैसी अभी नजर आ रही है ऐसे है। अब जब ये इस तरह से रहेगा यानी ऑफ है, ओपन का मतलब यहाँ पे बैटरी ये जो की है ये ऑफ है। तो अगर ये की ऑफ है तो सी वन में से कोई करंट नहीं जाएगा, और जब सी वन में से कोई करंट नहीं जाएगा तो अब आप एक चीज़ देखो, आप लोगों ने इससे पहले वाले चैप्टर में ओरस्टेड एक्सपेरिमेंट पढ़ा हुआ है और अभी मैंने कुछ देर पहले भी स्टार्ट में बताया था।
कि जब हम किसी तार में से, किसी कॉइल में से करंट गुजारते हैं, उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बन जाती। ओके, तो यहाँ पर क्या हुआ कि आपने C1 में से कोई करंट ही नहीं गुजारे। जब आप इसमें से कोई करंट नहीं गुजारोगे, कोई बरकी रो इसमें से नहीं गुजारेंगे, तो C1 के अतराफ कोई मैग्नातीसी मैदान नहीं बनेगा। ओके, C1 के अतराफ कोई मैग्नातीसी मैदान नहीं बनेगा क्योंकि आपने करंट ही नहीं गुजारे। जब इसके चारों तरफ कोई मैग्नातीसी मैदान बना ही नहीं तो फिर C2 के अतराफ कोई मैग्नातीसी मैदान नहीं आएगा, क्योंकि C2 जो है वो C1 के बिल्कुल करीब रखा हुआ है। जब इसमें कोई मैग्नातीसी मैदान नहीं है तो फिर इसमें भी कोई मैग्नातीसी मैदान नहीं है। ओके, और जब यहाँ कोई मैग्नातीसी मैदान नहीं है तो ये जो गैल्वेनोमीटर है ये हमको ज़ीरो डिफ्लेक्शन बताएगा। मतलब पहला जो डिफ्लेक्शन हमको मिला वो मिला ज़ीरो डिफ्लेक्शन, और ये कब मिला? जब ये बैटरी ऑफ थी, जब हमने इस की को ऑफ रखे थे, मतलब जब C1 में से कोई करंट हमने नहीं गुजारे थे। ओके, ये हो गया पहला ऑब्जर्वेशन। अब हम यहाँ पे दूसरा ऑब्जर्वेशन लेते हैं। देखिए दूसरे ऑब्जर्वेशन के अंदर ये हुआ कि जैसे ही इस की को प्रेस करें, मतलब इस बैटरी को ऑन करें, ऑन करते बराबर C1 में से करंट पास हुआ। अब इसमें से जब C1 में से जब करंट पास हुआ तो आप एक चीज ध्यान में रखना, और आपको आगे चलकर ये चैप्टर में और अच्छे से ये बात समझ में आ जाएगी कि किसी भी कॉइल में से करंट जो है वो एकदम से नहीं गुजरता, बराबर है। उसके अंदर एक मजाहमत होती है, उसके अंदर एक रुकावट, एक, एक तरह का एक बहुत ही स्पेशल टाइप का एक रेजिस्टेंस होता है उस कॉइल के अंदर। हम आगे चलकर पढ़ेंगे उसके बारे में, उसे रिएक्टेंस कहा जाता है। तो इस कॉइल के अंदर एक रुकावट, एक मजाहमत होती है, एक बहुत ही ख़ास मजाहमत होती है जो करंट को एकदम से नहीं गुजरने देती, बल्कि इसमें से करंट धीरे धीरे करके बढ़ते जाता है। तो जैसे ही आप इसको ऑन किए, इसमें से करंट बढ़ना शुरू हुआ। अब करंट बढ़ रहा है, जैसे जैसे C1 में से करंट की वैल्यू बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इसके चारों तरफ का मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ते जाएगा। और जैसे जैसे C1 का मैग्नेटिक फील्ड बढ़ते जाएगा, उस मैग्नेट बढ़ते हुए उस मैग्नेटिक फील्ड का असर पड़ेगा C2 पर, और C2 पर जब मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा तो इसकी वजह से गैल्वेनोमीटर के अंदर आपको पॉजिटिव डिफ्लेक्शन मिलेगा। मतलब यहाँ पर theta is equal to positive deflection. तो यहाँ हमको करंट का मतलब यहाँ हमको डिफ्लेक्शन मिलना शुरू हो गया पॉजिटिव डायरेक्शन के अंदर। ओके, ये वाले केस के अंदर। अब हम चलते हैं हमारे तीसरे केस पर। अब आप एक काम करो कि ये जो आपने की को जो प्रेस करके रखे, इसको ऐसे ही रहने दो, यानी इसको ऑन कंडीशन में ही रहने दो। ओके, अब अगर इसको आपने कंटिन्यू ऑन कंडीशन में रखा तो होगा ये कि जब आपने इसको शुरू किए थे तो इसमें करंट बढ़ना शुरू हुआ था। ओके, पहले वो करंट जीरो था, फिर बाद में जीरो से उसकी वैल्यू बढ़ते चले गई, लेकिन बढ़ते बढ़ते हुआ क्या कि आप आपने इसको कंटिन्यू ऑन कर दिए। जब आपने इसको कंटिन्यू ऑन कर दिए तो बढ़ते बढ़ते इसमें का जो करंट है वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू को पहुंच जाएगा। अब मान लो कि इसका जो करंट है वो मैक्सिमम बन गया, मैक्सिमम लेवल को वो पहुंच गया, तो मैक्सिमम लेवल को पहुंचने के बाद तो वो और आगे नहीं जाएगा।
ओके, एक बार अगर करंट अपने मैक्सिमम लेवल पर मैक्सिमम वैल्यू तक पहुंच गया, उसके बाद इसमें का जो करंट है वो कांस्टेंट हो जाएगा। अब अगर C1 में का करंट कांस्टेंट हो गया तो फिर इसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो भी कांस्टेंट हो जाएगी। और मैग्नेटिक फील्ड C1 की मैग्नेटिक फील्ड जब कांस्टेंट हो गई तो वही वाली मैग्नेटिक फील्ड तो C2 के साथ लिंक है, वही तो जुड़ी हुई है C2 के साथ में। इसका मतलब ये हुआ कि C2 के साथ में जो मैग्नेटिक फील्ड लिंक है वो कांस्टेंट हो गई है। और जब कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड हो जाती, ये एक बार फिर आपको जीरो डिफ्लेक्शन बताएगा। ओके, मतलब इसमें से कंटिन्यू करंट ऑन, ये ऑन करके रखे आपने, इसमें से कंटिन्यू करंट पास हो रहा है, करंट मैक्सिमम लेवल को पहुंचा हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, इसने डिफ्लेक्शन जीरो बताना शुरू कर दिया। ये जीरो बताएगा कंटिन्यू, जितनी देर तक आप इसको ऑन रखोगे उतनी देर तक वो जीरो बताते रहेगा। ओके, इसके बाद नंबर चार, चौथा और आखिरी ऑब्जर्वेशन ये हुआ कि आपने इसको ऑफ कर दो। जैसे आप इसको ऑफ करेंगे C1 में का करंट डिक्रीज होना शुरू होगा। आप याद रखो C1 में का करंट एकदम से जीरो नहीं होगा, बल्कि उस जैसे उसकी वैल्यू पहले बढ़ रही थी धीरे धीरे, जब आपने इसको ऑन कर रहे थे तो करंट की वैल्यू बढ़ रही थी धीरे धीरे, वैसे ही जब आप इसको ऑफ करोगे वैसे वैसे इसमें का जो करंट है वो डिक्रीज होना शुरू होगा, वो कम होना शुरू होते जाएगा। और जैसे जैसे करंट की वैल्यू इसमें कम होगी, इसके चारों तरफ का जो मैग्नातीसी मैदान है, जो मैग्नेटिक फील्ड है, वो कम होती जाएगी। नतीजे में आप देखेंगे कि C2 के साथ जुड़ा हुआ जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कम होते जाएगा और फिर इसने एक बार फिर डिफ्लेक्शन दिखाना है, इस बार ये निगेटिव डिफ्लेक्शन आपको दिखाएगा। ओके, और ये निगेटिव डिफ्लेक्शन कब तक दिखाते रहेगा? जब तक इसमें का करंट जीरो नहीं हो जाता। जैसे ही इसमें का करंट जीरो होगा इसकी मैग्नेटिक फील्ड गायब हो जाएगी, मैग्नेटिक फील्ड गायब, C2 की मैग्नेटिक फील्ड गायब, इसका डिफ्लेक्शन वापस जीरो, यानी ये पहला केस। ओके, अब आप देखो चार ऑब्जर्वेशंस, चार ऑब्जर्वेशंस में से दो ऑब्जर्वेशंस ऐसे हैं जिसमें करंट नहीं मिला, मतलब डिफ्लेक्शन नहीं मिला गैल्वेनोमीटर में, और दो ऑब्जर्वेशंस ऐसे हैं जिसके अंदर डिफ्लेक्शन मिला, एक बार प्लस में और एक बार माइनस में। ओके, एक बार फिर से आप देखो, जब ये बैटरी कंटिन्यू ऑफ थी इसका डिफ्लेक्शन जीरो था। जब ये जब, जब या ये वाला केस, पहला केस, जब ये बैटरी कंटिन्यू ऑन थी उस वक्त भी गैल्वेनोमीटर का रीडिंग डिफ्लेक्शन जीरो था। मतलब ये हुआ कि अगर C1 के चारों तरफ कोई मैग्नेटिक फील्ड ना हो तो भी गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखाएगा, और अगर C2 के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो जाए तो भी गैल्वेनोमीटर जो है वो जीरो डिफ्लेक्शन दिखाता है। गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन आपको उसी वक्त मिलेगा जब C1 या C2 के साथ जुड़ा हुआ, यानी C1 के अतराफ या C2 के अतराफ जो मैग्नेटिक फील्ड है या तो वो बढ़ रही हो या मैग्नेटिक फील्ड घट रही हो।
ओके, मैग्नेटिक फील्ड के बढ़ने से या मैग्नेटिक फील्ड के डाउन होने पर ही गैल्वेनोमीटर जो है वो आपको डिफ्लेक्शन जो है वो दिखाएगा, दिखाता है। ओके, ये था कॉइल एंड कॉइल एक्सपेरिमेंट। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होगा कि अब ये जो ऑब्जर्वेशंस हैं इन पर से हम रिजल्ट कैसे बनाएंगे, यानी हम इसमें से क्या रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो अब आप देखिए यहाँ पर इसका जो रिजल्ट हमको निकालना है या जो रिजल्ट फैराडे ने इसमें से निकाले थे, तो वो उसको एक बार आप समझ लो। आप एक चीज़ देखो कि जब हम सी वन में से करंट पास करते हैं तो इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनना शुरू हो जाती, बढ़ना शुरू हो जाती। मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है, इस चीज़ को हम यहाँ पर डी फाई से डिनोट करेंगे। आप याद रखो ये जो फाई है it is called magnetic flux, मैग्नातीसी नफाज। उर्दू में हम इसे मैग्नातीसी नफाज कहेंगे, इंग्लिश में इसको बोलते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा इलेक्ट्रिक फ्लक्स हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा हुआ है। ओके, ये क्या चीज़ है मैं इसको और एक बार आपको अभी डिटेल में समझा दूंगा। फिलहाल आप इतना ध्यान में रखो कि जब सी वन में से करंट बढ़ेगा तो इसके चारों तरफ मैग्नातीसी मैदान बढ़ेगा, मैग्नातीसी मैदान बढ़ेगा मतलब मैग्नातीसी नफाज बढ़ेगा, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो बढ़ेगा, और वो बढ़ता हुआ मैग्नेटिक फ्लक्स मान लो कि डी फाई है। ओके, और अब मान लो कि आप इस मैग्नेटिक फ्लक्स को वक्त के लिहाज से, टाइम के लिहाज से आप उसको चेंज कर रहे हो, यानी इसको आप ऑन ऑफ ऑन ऑफ कर रहे हो, वक्त के लिहाज से, टाइम के रिस्पेक्ट में आप ये मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज कर रहे हो, तो हम यहाँ पर इसको डिवाइडेड By टाइम ले सकते हैं। तो ये बन गया d phi by d t. D phi by d t मतलब सी वन जो है इसके अतराफ जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, जो मैग, जो मैग्नातीसी मैदान है, उसके बदलने का rate, rate of change of magnetic flux. C one के अतराफ मैग्नातीसी मैदान की तब्दीली की शरह, ये जो चीज़ है ये क्या है, मैग्नातीसी मैदान की तब्दीली की शरह, ये चीज़ सी वन के साथ जुड़ी हुई है। अब सी वन का मैग्नातीसी मैदान सी टू के साथ जुड़ा हुआ है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये जो सी वन जो है उसमें जब मैग्नातीसी नफाज के अंदर तब्दीली पैदा होंगी, सी टू के अंदर कुछ तो भी होगा जिसके नतीजे में ये डिफ्लेक्शन दिखा रहा है। अब वो कुछ तो भी क्या होगा, तो डेफिनेटली मैंने अभी शुरू में भी आपको बताया था कि गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन उसी वक्त बताता है जब सर्किट के अंदर करंट हो। इसका मतलब यहाँ पर कहीं तो भी करंट पैदा हुआ। ओके, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि करंट पैदा कब होता है, करंट जो है वो, वो पैदा कब होगा, क्या रीज़न है, करंट किस, कौन सी चीज़ है जो रिस्पॉन्सिबल है करंट को पैदा करने के लिए। तो उसके लिए आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी का जो चैप्टर था उसके बेसिक्स वाले पार्ट्स के ऊपर आना पड़ेगा। करंट इलेक्ट्रिसिटी, ओके, बरके रवां करंट इलेक्ट्रिसिटी के शुरुआत के अंदर मैंने आपको बहुत डिटेल में वो चीज़ एक्सप्लेन किया हूँ शुरुआत के पहले या दूसरे lecture के अंदर कि करंट जो है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल अगर कोई चीज़ है वो होता है ईएमएफ। इंग्लिश में इसे कहते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स।
कुव्वत बर्क, कुव्वत मुहर्रिक बर्क, उर्दू में इसके लिए वर्ड जो है जो इस्तेमाल किया जाता वो है कुव्वत मुहर्रिक बर्क, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। ये वर्ड आप याद रखो, ये वो चीज़ है जो रिस्पॉन्सिबल है करंट पैदा करने के लिए। यानी अगर ईएमएफ है तो ही करंट पैदा होता है, अगर ईएमएफ ना हो तो करंट पैदा नहीं होता। इसका मतलब ये हुआ कि जब आपने C1 में से rate of change of magnetic flux किए तो C2 के अंदर ईएमएफ जनरेट हुआ। ओके, करंट हमको इधर ही मिला ना ये साइड के अंदर, तो C2 के अंदर ईएमएफ पैदा हुआ होगा जब ही तो ये करंट तैयार हुआ। इसका मतलब C2 के अंदर ईएमएफ पैदा हुआ है। ओके, तो यहां पर इस जगह पर हम ईएमएफ के बारे में बात करेंगे। तो C1 जो है, पहले वाला जो कॉइल है उसके अंदर इस बैटरी के करंट को ऑन ऑफ करने की वजह से, इसको चेंज बार बार कम ज़्यादा करने की वजह से या बंद चालू करने की वजह से C1 के चारों तरफ मैग्नातीसी मैदान में तब्दीली पैदा हुई और उसकी वजह से C2 के अंदर ईएमएफ तैयार हो गया। अब ये जो ईएमएफ है ये बैटरी का ईएमएफ नहीं है। ओके, अगर ये बैटरी का ईएमएफ होता तो हम इसको कन्वेंशनल ईएमएफ बोल देते थे, रिवायती ईएमएफ, पुराने, पुराना जो हमारा हमेशा वाला जो ईएमएफ है बैटरी वाला वो बोल देते हैं। लेकिन ये ईएमएफ बगैर बैटरी का हुआ है और जो बगैर बैटरी का होता है हम उसके लिए वर्ड इंड्यूस्ड यूज़ करते हैं। इसका मतलब यहाँ जो ईएमएफ तैयार हुआ वो इंड्यूस्ड ईएमएफ है, उर्दू में हम उसको बोलेंगे अमाली ईएमएफ। ओके, तो टोटल मिलाकर इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट के अंदर जो रिजल्ट हमको नज़र आ रहा है वो रिजल्ट ये है कि जब आप इस बैटरी को, यानी ये वाले बैटरी को जब आप बंद चालू करोगे, इसकी वजह से C1 के चारों तरफ मैग्नातीसी नफाज की, की तब्दीली की शरह इसके अंदर मिलेगी और उसके मुनासिबत से इस साइड में अमाली ईएमएफ मिलेगा। ये अमाली ईएमएफ उस साइड में पैदा होगा। अब फैराडे ने जो चीज़ देखा था और वही चीज़ जोसेफ हेनरी को भी नज़र आई थी, और वो ये थी कि ये जो ईएमएफ है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है D phi by D T से। यानी C2 कॉइल जो है, दूसरे वाला जो कॉइल है, इसमें का जो ईएमएफ है it is directly proportional to d phi by D T. EMF, induced EMF in the second coil is directly proportional to rate of change of magnetic flux associated with the first coil. Okay, पहले कॉइल के अंदर मैग्नातीसी नफाज की तब्दीली की शरह के साथ में दूसरे कॉइल में पैदा होने वाला अमाली ईएमएफ रास्त तनासुब में है। ये रिजल्ट है कॉइल एंड कॉइल एक्सपेरिमेंट का। ओके, और ये वाला जो रिजल्ट है इसको हम कहते हैं फैराडे का दूसरा कानून। फैराडे का पहला कानून हम लोगों ने पहले एक्सपेरिमेंट का जो रिजल्ट है वो फैराडे का पहला कानून है। पहला कानून क्या था उसका? बहुत आसान कानून है। फैराडे का पहला कानून ये है कि जब भी आप किसी कॉइल के अतराफ मैकनातीसी मैदान में तब्दीली पैदा करेंगे, उसके अंदर अमाली बरकी रो पैदा हो जाएगी या अमाली ईएमएफ पैदा हो जाएगा। ओके, और अब सेकंड एक्सपेरिमेंट का जो रिजल्ट है वो क्या है? सेकंड एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट ये है कि सेकंड कॉइल के अंदर अमाली ईएमएफ पैदा होने वाला जो अमाली ईएमएफ है वो हमेशा पहले कॉइल के अंदर मैकनातीसी नफाज की तब्दीली की शरह के साथ में रास्त तनासुब में होता है। The induced EMF in the second coil is directly proportional to the rate of change of magnetic flux associated with the first coil. Clear? ये है कॉइल एंड कॉइल एक्सपेरिमेंट, यानी फैराडे का जो दूसरा तजुर्बा है उसका रिजल्ट। अब हमको यहाँ पर ये जो, ये जो रिजल्ट हमको मिला कॉइल एंड कॉइल एक्सपेरिमेंट का, इस, इस रिजल्ट को हम आ, थोड़ा सा इसको और ज़्यादा गहराई के साथ इसको समझते हैं। आप देखिए, अभी जैसा हमने देखा था कि EMF is directly proportional to d phi by D T. अब आप ये प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटा लो तो ये आ जाएगा E is equal to constant K d phi by D T. अब यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान में रखो कि अगर आप E M F, E, D phi और डी टी इन सबको अगर आप एस आई यूनिट में अगर आप गिन रहे हो, एस आई यूनिट में, यानी इन सब की वैल्यूज़ जो है वो एस आई यूनिट में अगर मेजर की जा रही है तो ऐसे कंडीशन में के की वैल्यू जो है वो वन होती है। K is always one if all the quantities are measured in SI system, SI units. Okay, तमाम ये तमाम एक तबई मिकदार है, मतलब कौन कौन सी, ई, डी फाई और डी टी, तीन लोग हैं। अगर आप इन तीनों को एसआई निज़ाम की इकाइयों में अगर गिनते हैं, जैसे ईएमएफ को आप वोल्ट में गिनो, डी फाई को आप वेबर में गिनो और डी टी को आप टाइम सेकंड में गिनो, तो ऐसा करने पर के की वैल्यू वन हो जाएगी। अब के की वैल्यू अगर वन हो गई तो ये हो जाएगा E is equal to d phi by D T. Okay, ये फार्मूला जो है ये है फैराडे का दूसरा कानून। ओके, ये था, यानी इस तरीके से फैराडे का जो, फैराडे के जो दो तजुर्बे हैं उन दो तजुर्बों के बेस पर ELECTROMAGNETIC INDUCTION डिस्कवर हुआ और साथ ही साथ फैराडे के दो अलग-अलग लॉज, दो अलग-अलग कवानीन जो है वो हमको मिले। पहला कानून मिला कि अगर किसी कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हैं तो उस कॉइल के अंदर इंड्यूस्ड करंट या इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो जाता है। एक्चुअली ये जो ये जो लॉ है ये डेफिनेशन है ELECTROMAGNETIC INDUCTION की। ओके, ELECTROMAGNETIC INDUCTION की डेफिनेशन भी ये खुद ही है। और फैराडे का जो दूसरा जो लॉ है वो आपके सामने है कि EMF generated in the second coil is always directly proportional to rate of change of magnetic flux associated with the first coil, यानी दूसरे कॉइल में पैदा होने वाला अमाली ईएमएफ हमेशा पहले कॉइल के मैग्नातीसी नफाज की तब्दीली की शरह के साथ रास्त तनासुब में होता है। ओके, ये था फैराडे के दो अलग-अलग कवानीन। अब यहाँ पर हम इस फॉर्मूले को हल्का सा मॉडिफाई कर सकते हैं। अब देखिए, अगर कॉइल के अंदर नंबर ऑफ टर्न्स एन हो, ओके, तो ऐसी सूरत में ये जो ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो उतने पट यानी उतने गुना बढ़ जाएगा। यहाँ आप ऐसे समझ लो कि मान लो फाई जो है वो एक टर्न के लिए है और एन टर्न के लिए फाई डैश है। तो हम यहाँ पर एक काम कर सकते हैं, जब हमको D phi by D T जो है, मान लो कि ये एक टर्न के लिए है, कॉइल में एक टर्न अगर है तो उसके लिए मान लो ये फार्मूला है, उसको अगर आपको चेंज करना है एन नंबर ऑफ टर्न्स वाले कॉइल के लिए, तो हम उस सूरत में इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे। और अगर हमने इसको एन से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा फॉर्मूला बन जाएगा E is equal to N times D phi dash by D T. या फिर uh, आप इसको uh, इस तरह से ले सकते हैं कि phi dash is equal to D phi by D T times N. Okay, तो इस तरह से हम उसको ले सकते हैं, यानी यहाँ पर ये D phi dash by D T हमने इस तरह से लिया हुआ है। ओके, बहरहाल आपको सिंपल वे में सिर्फ इतना सा याद रखना है, क्या है कि ये जो फार्मूला था E is equal to D phi by D T, ये एक टर्न के लिए है, और अगर एन टर्न्स के लिए हो तो आप उसको एन से मल्टीप्लाई कर दोगे। ओके, बस इतनी सी एक छोटी सी उसमें एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो ये थे FARADAY'S EXPERIMENTS और फैराडे के दो अलग-अलग कवानीन। मुझे उम्मीद है आपको ये पूरा लेक्चर जो है वो समझ में आया होगा और आपने सारी इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो नोट किए होंगे। इंशाअल्लाह अगले लेक्चर के वक्त आप लोगों को ये तमाम नोट्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तब तक आप स्टडी करते रहिए। अल्लाह हाफिज़।